सब्स्रीकाल मैं अकिरन ते तुसी देख रहे हो हाथ न्यूज इंडिया टीवी पाजपादी केंदर चे सरकार नो अज एक जून नो नो साल ना समा पूरा होया है जिसनू लेके पाजपादी केंदरी सेहत मंतरी वलनो नो द्याना चे नो साला दिया प्राप्तियां गड़माईया गईया इस मौके मनसुख मनविया नेकेहा की सरकार ने नो साल चे देश दी गरिबी नो काट किता है अते उना लोकां तक समाजिक स्कीमा दा फाइदा पहुंचाया है जिननू सरकारी स्कीमा दा लाब नहीं मिलदा सी असे किसाना नहीं ताई लख करोड रुपे दी खाते सबसीडी दिती है किसाना नो मेहन दा यूरिया नहीं खरीदना प्या बविंजा साल एक सो तेती दीन तक कांगरस दा राजरिया गरीबी नहीं हटी पर गरीब जुरूर हट गया गरीबा नो भी जून दा दिकार है उना किया कि साड़े नौ करोड परिवारा नो मुफ्त गैस लेडर वड़ने गए हर्ट नियूज इंडिया टीवी देली अमनता अगड़ी रिपोर्ट बहुत अच्छा विशे हैं देखो एजूकेशन एस स्टेट सब्जेक्ट है बारत सरकार राज्य को आर्थिक सहयोग करते हैं हेल्थ इस स्टेट सब्जेक्ट हैं एजूकेशन उसमें हम क्या करते हैं स्टेट मोडेल बनाते हैं आपके राज्य में मैं हेल्थ का एक्जम्पल देके बता हूँगा तो आपको क्लेरी क्या है कि वह प्राइमरी हेल्थ सेंटर बनाना है हेल्थ और वेल्नेस सेंटर बनाना है भारत सरकार का 60% पेशा मिलता है उसमें मैंपावर लगाना है 60% पेशा भारत सरकार का मिलता है आईश्रमान भारत योजना लागू करना है 60% पेशा भारत सरकार का मिलता है नेशनल हाइल्थ इंफ्रास्ट्रेक्टर्टर मिशन चलाया एक डिस्टिक को पांस साल में 60% के रूप में 100 करोड रुपया देने के लिए हमने कारियोधना चलाई तो राज्य सरकार हम एक मॉडेल देते हैं और राज्य सरकार का मॉडेल को भी हम सनमान देते हैं तो राज्य सरकार सर्वशिक्षा अभ्यार न्यू एजुकेशन पॉलिसी सभी लोगों को एजुकेशन का अधिकार मिले अपने स्थान पर मिले उसके लिए एक मोटी मोटी गाइडलाइन के रूप में काम करता है उसके अनुरूप स्टेट गवर्मेंट योजना चलाती है बारत सरकार उसमें 6% सहयो करती है कई राज्य सरकार उसको अच्छी तरह से इंप्लिमेंट करती है कई राज्य सरकार प्राइवेट एजुकेशन को ज़्यादा भार देती है लेकिन उसमें भी सरकार के बहुत क्ल पाल पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की वेवस्था सामान्य पब्लिक ट्रांस्पोर्ट की वेवस्था सरकार देती है लेकिन कोई लोगों को लगजरी में बैठना है को लोगों को प्लैन में जाना है तो प्लैन में उड़ने के लिए की चिंता सरकार करें इसा नहीं हो सकता आपक एक दो लाग की फीजवाली स्कूल में पढ़ाना है तो ये व्यक्तिपन निर्वर कर जाता है लेकिन प्राथ्मिक एजुकेशन की सुविधा सरकार के और से मिले इसलिए एजुकेशन का बजेट भारत सरकार ने थी टाइम बड़ा दिया एजुकेशा हमारे प्राइब आपने गैस का एपिसोड आपने शेयर किया कि आपने गैस बड़ा लिया था कहने पर किसी के गैस आज की डेट में मिल रहा है और गैस सिलिंडर की जो रीफिल है सरक उसका दाम भू बढ़ गया सर्थाइसो से आज गैरा सो बारा सो के आसपास ह हो गया है लोग इस चीज से ही बड़े प्रशान है सर बारा गेस के सिलिंडर तो सबसेडाइज रेट में मिलता है दूसरा गेस के सिलिंडर गेस यह आज इंटरनेशनल प्राइस के साथ लिंक हो गया कोई भी सरकार आएगी हमारी सरकार हो कि क्योंकि निती हमने नहीं वह प्राइज इंटरनेशनल प्राइज बढ़ती है तो उसके प्राइज बढ़ती है इंटरनेशनल प्राइज कम होती है तो उसकी भी प्राइज कम होती है उसमें समदने का विशह है एक में एक के बाद एक क्लेरिटी करता जाओ तो आपको सुविधा भी रहेगी कोई डि रिजल पैट्रोल उसको जीस्टि में लाने के लिए जीस्टि काउंसिल डिसीजन करती है, आज तक भारत सरकार ने सभी का कंसें से डिसीजन किया है, उसमें सभी पाज डिकी हैठ फिनैंस मिनिश्टर होते हैं, तो अभी आज तक उछसमें काउंस नहीं बन पाया है, तो निर्णे नहीं कर पाए हैं, हम तो चाहते हैं कि कल ही करें, लेकिन जब तक राज्य सहमत नहीं होंगे, तब तक करना मुश्किल है। अब तो किसाने में भी कर दिया है, इसमें सहयोग दे लेगा, तो सरकार किसे नहीं होंगे, देखो सरकार का काम है, फोर एक्जम्पाल, वहां से डिमांड आई कि एफायर करो, सरकार ने एफायर कि, पुलिस उसकी तपास कर रही है, और तपास में जो आएगा, डिमांड रख सब्सक्राइब कर दिया है, पुलिस उसकी तपास कर रही है, एक कोई पुलिटिकल मुद्दा के तोर पे स्थिति को नहीं ले जानी चाहिए, और नहीं किसी को डायवड करनी चाहिए, देश की विए दिक्कत है कि सभी इसमी होगे, आईवां में भारत कि प्योजना है, वह प्रफिटल में जाओ इसमें जब मेरे पास यह सुचना आई क्योंकि होस्पिटल ट्रिप्टमेंट क्यों नहीं देगी जब होस्पिटल को टाइम पर पैसा नहीं मिलेगा आप इलाज कराओंगे पैसा नहीं मिला तो बीच में राजस्ता पंजाब गवर्मेंट ने पैसा नहीं दिया था तो मैंने बाद में होने पैसा दे दिया चालो हो गए जब चार-चे मिलेगा उसमें उसका बेस्ट इंप्लिमेंटेशन के लिए जितना प्रयास होगा उतने सक्सेस को चलेगी मैंने सब होस्पिटल से मीटिंग की और उसमें जो जो कमियां उसको मुझे दिखी वो कमियां को गुरुस्त कर दिया है अभी जाके अईश्मान भारत यूजना की यूजना से इंप्लिमेंटेशन के साथ जुड़ी होई होस्पिटल को मिलिए वो बदल देखेंगे पहले लाबार्ति का लिस्ट सोनीचित नहीं था गुरुस्त हो गया सौफ्ट्वेर में कोई बदल करना था क्योंकि अनुभव के अधार पर करनी चाहिए होती है वो हो गया तीसरा पैकेज कम था तो पैकेज भी बढ़ाया गया चो था भारत सरकार ने ओटो मोड में कर दिया कि जैसा स्टेट दोवर्मेंट पैसा डालेगी भारत सरकार का पैसा ओटोमेटिक आ जाए उसमें भी में बदल कर रहा हूँ कि बैंक में स्टेट गवर्मेंट बैंक को ही जिम्यवारी दे दे पैमेंट करने की पहले ओ इंशुरंस मोड में था तो कंपनी इंशुरंस लेती थी और कंपनी इंशुरंस कंपनी तो क्या करेगी उसको पैसा बचाने की कोशिश करेगी तो उसको अ कोई इंशुरेंस कमपनी की आवशक्ता नहीं वो ही चेक कर ले और उसको कर दे तो यह भी सुनिचित कर दिया है ज्यादा तर स्टेट उसमें जुड़ गया है पंजाब भी जुड़ गया है उसमें तो कोस्ट मोड से उसका का इंप्लिमेंटेशन होना सुनिचित कर दिया है अभी बदल हो चुका है अभी आप जाएंगे तो और डेली तीन से चार न्यू होस्पिटर डेली जुड़ने लगी तो पंजाब के मुखमंत्री को आपने जैट प्लस स्कोटी देने की पास उन्हें मना कर दिया है उनका विशह में पॉलिटिकल विशह में नहीं पढ़ना चाहता हूँ सरकास is दिए तरह नहीं कि वह इस तरह नहीं आप से चाहत उन्हें यहां पर उसके बादे में आप क्या कहना चाहेगे पर राहूल गांडी आप सब लोग जानते हैं इसलिए मुझे को प्याहन करो है जदा आपने इंडिया की सबसे ज़्यादा है ठीक है जी डीपी अच्छी है अगरिए इंडिया ग्रो कर रहा है तो नो साल में सर दो बार नोट बंदी किया है कहा नोट बंदी हुई पहले भी नोट बंदी होगे अब 2000 को बंदी हो दिया फिर बंद करते हैं आपको अपने जो पंद करने का फैसला लिया है एक में उसमें आपको कोई नुकसन हुआ आप जब क्रिशन पूछ रहे हैं तो आपने भी क्लेरिटी होनी चाहिए यहां से बेटे होए किसी को एक 2000 की नोट इसलिए लाई गई थी उस वाक्त जब नोट बंदी की गई उस वाक्त करंसी तुरंत ही चाहिए तो 1000 उपे की नोट बंद की और मार्केट में तुरंत ही करंची चाहिए तो एक शौट टाइम की एक में आपके समझ में आये इसलिए आपके आपने पोलिटिकल प्रेशन पूछा है तो मैं उसका यह सा भी जबाब दिया इसलिए तो उस वक्त सरकार ने 2000 की नोट मार्केट में बाद में उसको फिर से चापी नहीं लेकिन वो जाती गई बैंक में वैसा वैसा उसको विड्रो होती रहे के वल सेवन परसंड ही नोट जो चापी थी उसमें ही सेवन परसंड नोट मार्केट में थी तो सरकार ने कहा कि 4 महीने में सभी नोट रोटेट होके फिर बेंक में चली जाए और उसके बतबता वो चार्टर रहेगी और 4 महीने एक बार उसका उप्युक बंद किया जाए था इसलिए नोट बंदी के रूप में उसको नहीं लागू कर सकते हैं लेकिन नोट विड्रो करना हर सरकार के समय में नोट एक उसका बहुत बड़ा मिकेनिजम है एक एकोनोमी है यह होता रहता है करना पड़ता है लेकिन उसका हमारे समाच जीवन में को नेगेटिव इंपेक्ट आया हो तो बताओ कि आपने दोजार नोट की बंदी कर दी इसलिए मेरा इतना नुकसान हो गया ऐसा कहा किसी के हुआ हो बकिन सरसर सर लेकिन लोग जो एफकों में जाकर इस समय इंटो करेशान हो रहे हैं बिल्कुम नहीं उफ़ जगह पेप्रेशन नहीं कर जा बेसाथ प precisamente सब ही जगह पे इस तो आप जो आप जाकी किसी का बना ले एक में एक में एक में सबी जगा पे किसी के स्थान पर दो हजार के नोट नहीं लेना ऐसी कोई डायरेक्शन नहीं है आप पेट्रल पंप पर जाते होंगे दो हजार के मोट ले लेंगे आप को विवहार में उप्योग करेंगे दो हजार के मोट स्टांडर के रुपे उप्योग हो रही है लेकिन टोटल में ऐसा कुछ नहीं है किसने एव फिगर किसने दिया था ने ने पर फिगर दिया किसने वहुन साइब कोन साइब है आप से इसको जुटाते हैं तो आप जुटाते हैं इसको एंकरे को